पहले बात करते हैं प्रोदेश में अवैद खनन को लेकर मुखिमन्फी अशुग घैलोट की गंभीता की मुखिमन्फी अशुग घैलोट इसको लेकर बेहत गंभीर है SP कलेक्चर ग्रह विभाग और खनन विभाग के अधिकारियों के साथ उन्होंने मीटे थी मुखिमन्फी घैलोट अधिकारियों को साफ निर्देश भी है अवैद खनन के खिलाफ अभ्यान चलाने के ये निर्देश मुखिमन्फी अशुग घैलोट ने दिए है विभन विभागों के अफसरों को समन्वे के निदेश की मुख्यमंत्री अशोग हैलोत ने दिये है साथ ही अवैद खननन माफियाओं के द्वारा कुछली की घटना पर नारास की मुख्यमंत्री खैलोत में साहिर की हाली में हुई हर्याना के नोहगाव में जीएसपी की हत्या पर भी उन्होंने खेद ब्यक्त किया कई जगा में पूर्व में भी इस प्रकार की खबरे आती रही है जिसमें खननन माफियाओं का अतंक लोगों की जान पर कहर बन कर दूटा है और मुख्यमंत्री अशोग घैलोत इसको भली बात ही समझते है इस मामली की संजीदगी को इस मामली की गंफीता को समझते हो उन्होंने आज एक बैठक ली और इस बैठक में साफ तोर पर नर्देश दिये है साथ ही जन अधिकारियों की मिलि भगत पाई जाती है उनको लेकर मुख्यमंत्री घैलोत ने कहा कि ऐसे अधिकारियों और करमचारियों के खिलाब कडी कारवाई हो नी हुनी चबहिे किसी आधिकारी की भी मिलिभगत अगर पाई जाती है तो उस पर सक्त से सक्त कारवाई हो और साथ ही अवैद खनन के माफियाओं का जो माफिया ग्यांगिक समय सक्री है बात यहाँ पुदेश की अगर हो रही है प्रदेश में भी कई ऐसे जगे हैं जहापर अवैद खनन को लेकर के लगातार बाते जानकारिया सामने आती हैं कई लोगों की हत्याप ही की जाती है वैद खननन माफ्याओं के द्वारा को चलने की घटना पर नाराजनी मुख्यमंस्री घैलूत ने इस मीटिंग में जाहिर की और साथ ही कई जगाचों के पूरूर मेव के इस प्रकार की खबरें सामने आती रही हैं अधिकारियों के अगर मिली भगत पाई जाती है उसको लेकर भी सक्तरों को उन्होंने कहा कि कड़ी से कड़ी कारवाई यसे अधिकारियों के खिलाब भी होनी जाहिए तो वही प्रदेश के शेक्ष्रिक धांचरी की काया कल्प में घैलूत सरकार जुटी है जिहां मुख्यमंत्री घैलूत ने हाई सेकेंडरी स्कूलों को लेकर के बड़ा फैसला लिया स्कूलों में उप्रदानाचारी यानिकी एल फोर्टीन के 12,421 नवप्रदों के इस विजन के तुसाफ कमंजोरी मुख्यमंत्री घैलूत दी है निक्तिनीके का नया नवाचार उफ्रदानाचारी के ये नवीन पद बंचायस्तर और श्वेहरी क्लस्टर में 10,217 विध्यालें इसके लावा 255 से अधिक नामानकन वाले 2,204 विध्यालियों में इस्प्रजित के जाएगे और सरकार के स्पैसली से इन स्कूलों में गुणवत्ता प्रोन शिक्षा के लिए प्रभंधन कंत्रिकों सुग्रण होने श्रेक्षिक कार्यों का सुचारू संचालों और परिवेक्षण बहतर हो पाएगा साथ ही विभात में पदोनती के अफसर भी भड़ेंगे और भविश्र में पदोनती चानल में अधिक स्पश्टा आएगे और प्रधानाचारी पत्पो समर्गित करने के लिए राजस्पान श्रेक्षिक सेवानियम 2021 में संचोधन और संचोधन को अपरेल 2022 को कैबिनेट मंजूरी के बाद दियोपी से अधिसोचना भी जारी हो चुकी है तो कही न कहीं शिक्षा के महत्र को यहाँ पर किस तरह से और अधेक लोगों तक पहुँचा जाए जो जिन लोगों तक शिक्षा नहीं पहुच पा रही है या पर गुणवत्ता फोड़ शिक्षा का जिन इलाकों में अभाव है वहाँ पर किस तरह से नव पदों किस विजन के जरीए शिक्षा के डायरे को उन लोगों तक पहुँचा जा सके जो कि आज तक इससे अच्छूते रहे हैं क्योंकि मुखिमत्री अच्छू भैलोग का ये विजन है कि हर बच्चा पढ़ लेकर के यहाँ पर अपनी जो बेसिक एजुकेशन है उससे भी जादा एडवांस एजुकेशन हासित रहे हाइट सेकेंडरी स्कूलों को लेकर के बड़ा फैसला है स्कूलों में उप्रधानाचारी जिसे की L14 कहा जाता है उनके लिए 12,421 नवीन पदों के इस विजन के पुस्ताफ को मन्जोरी मिली है उसके लावा जो तमाम नई नवाचार है वो भी के जा रहे है बात यहाँ पर असकेंडरी स्कूलों की हो या फैसला उप्रधानाचारी अलो पदों के पुस्ताफ को मन्जोरी मुपिमंत्री अशुक हैलो के लिए तो वही प्रदेश के किसानों को लेकर भी कहनोटसरकार गप्की मुखे मंत्री गहलोत ने राज क्रिशी बजट को लेकर समीक्षा बैठक्नी कहा, आधोनिक तक्नीक आधारिफ खेती से किसानों की आय बढ़ेगी, तो देखें इस शिक्षा की यहाँ पर बात हुई, थन अवैर थनन को लेकर मुखे मंत्री अशुग गहलोत गंभीर यहाँ उसको लेकर की मीटिंगी नेकिन साथी साथ प्रुदेश में एक खृष्षी शेत्र में किसानों की आय का एक सिंसाधन है और महत्पून जरिया कृष्षी है, इसको भी मुखे मंत्री अशुग घहलोत भी भाती जानते हैं, इससे भी परिशित है, और इसको लेकर मुखे मं अगर तकनीके चलती आ रही है अगर उसमें आधुनिक तकनीक को समाहित किया जाए उसमें आधुनिक तकनीक को जोड़ा जाए नवीम सयंत्रों के जवारा अगर खेती को बढ़ाया जाए और ऐसी खेती की जाए जो कि जुसके उपज जादा हो पैदावार जादा हो जिससे आए का स्प्रोध भी बढ़ सके, किसानों को आए दोगुनी हो, इसको लेकर के आधोलिक तक्निकों को अपना जाएगा और इसलिए जानकारिया से की जाएगी प्राभधान भी की जाएगी, क्रिशी बजट को लेकर भी सरकार काफी जादा इस बार कारे कर रही है, नवाचार करे ही, अलग से क्रिशी बजट को लेकर के समीक्षा बैठर, और साथ ही 40 करोड के 1000 जोन भी किसानों की सहता करेंगी, जोन के जरिये समय समय पर मॉनिटरिंग हो पाएगी, ड्रिप इरिगेशन ही सिचाई का भविश्य है, यानि कि ड्रिप इरिगेशन अगर आप अपने अ दरसल मंत्री प्रुताफ सेंग खाचर यवास के आवास पर स्कूर्टी विद्परंट कारिक्रम आयुजिताज किया गया, सुविलाइन्स विधान सभाक शेफ्र के 30 दिव्यांग जनों को स्कूर्टी दीकर, इस मौके पर खाचर यवास ने कहा कि वे मुख्यमंत्री कारिक्रम की दौरान, मंत्री प्रुताफ सेंग खाचर यवास ने भी कहा कि मुख्यमंत्री अशुगहलों से बात करेंगे, क्योंकि इस स्कूर्ट इस समय है रोसकार की और हर व्यक्ती जब इंडिपेंटिन्ट होकर के खुद से पैसे कमाता है, खिटका रोसकार उसके पास स्कूर्टी ही की तर्स पर दिव्यांग जनों को रिक्षा देने की बात भी रखेंगे, मंतिर पुदाफ सिंग खाचर यवास ने इस दौरा ये बात के ही, कारिक्रम के दौरान उन्हें कहा कि जिससे जुरुत मंदों को बेरुजगारी की समय में, इस कठिन समय में कुछ अपनी लंबित मांगों को लेकर कि एक बार फिर से आंदोलन की रहा पर सरपंचु जी हाँ, पूरे प्रुदेश पे सरपंचों ने पंचायतों में पाक्षिक बैठकों का बहिश्कार किया, ग्राम पंचायतों और सरपंचों के और से तालिबंदी की गई, दरसल 25 अध्यक्ष वैजिला, अध्यक्षों की बैठक बुलाई गई है, आंदोलन की आगामी रणिती की तैयारी इस बैठक में की जाएगी, साथ इस सरपंचों की नाराजगी और पंचायती राज मंत्री रमेश मीना का बयान भी सवरान आया, उने कहा कि मैंने कभी सरपंचों के बोला था कि दुभा के पैसे कुस नहीं जगहा पर काम दोई, किसी भी तरह के अन्यमित्ता सामने आई तो कारवाई होगी, तुनेश में मनवेगा और वाटर श्रीट की कामों में गल्ती मिलने पर अतिकार्यों पर ये कार पाई हुए लेकिन अब कही ना कही एक बाद फिर इस आंदोलन में अपने उपसे के दर्ट कराएंगे, किने किने शामिल होना है, ये तमाम वो बाते जो कि इस बैठक के में चर्चा का विश्वे रहेंगी, आंदोलन में आगामी रणीते की तैयारी की जाएगी हो, साथी साथ में 25 जुलाई के बाद में कहां पर ये पूरा अंदोलन रुख लेता है, ये भी देखना महट हो नहीं कि रहेगा। महिलाओं के समहिलन को लेकर के तैयारिया भी زोरो शोरू से जारी है। राजव्वगा के तहित गरीब महिला का श्यायद कैसे हूँ, इस बारे में चर्चा की कई बिना किसी भीदभाव के पाद सो महिला कूल लाब हो, राजव्वगा ने महिलाओं के जिंदीकी को बदल द करेंगी जानकारी ये है कि कई घोष्टनाइब भी इस मंश्ट से मुख्यमंत्री अशुग है लोग महिलाओं के लिए कर सकते हैं चुल्ए बात करें हैं राजस्तान के भाज़्पा के संसदों के गजब के कौनफिचन्स के बारे बी तो प्रदेश में आगामे विधान सभा चुनावों को भे लेकर के गजब का कौनफिचन्स सभी में नजर आ रहा है सभी सांसत 2023 में भाज़पा की सरकार को लेकर आश्मस्त है जब सांसत आपस में राज़स्थान को लेकर जिक्र करते हैं तो हर सांसत गजब के confidence के साथ में जवाब देते हैं कहते हैं सब ठीक है जी राज़स्थान में 2030 में बन रही है भाज़पा की सरकार आला कि राजस्थान में सियम चेहरे को लेकर सांसद अभी भी असमंजस पे हैं चेहरे को लेकर clarity भले ही ना हो लेकिन body language में confidence पूरा है जब ही भी बाते होती है भले ही media के सामने हो किसी कारिक्रम के दौरान हो सांसद यही कहते हैं कि 2030 में रादस्थान में भाज़पा के सरकार बन रही है इसमें कोई संशे नहीं है इसके लिए पूरी तरह से आश्वस्त है चेहरे पर अभी हाला कि पेज़ फसा हुआ है कौन होगा चेहरा भारती जन्तापार्टी के और से म आला लेता है वो पहुँच रहे हैं आला चेहरे भारती जन्तापाटी के पहुच रहे हैं और पुधान मंत्री नरेद्र मूदी जिस तरह से हराजयों में विधान सभा चुनावों से पहले एक चेहरे की महतूर भूमिका प्ले करते हैं हो सकता है रादस्थान में भी उनकी पुधिल सहर बार कहता है लोगों के मन में गुस्ता तुआ कर गया कई लोगों ने तो केवल तलखा लेने के लिए ही वहाँ पर बैतना समझा है उच्छे तलखा देने के लिए प्यादिकारी को उनकी घर जाना पड़ता है ऐसी दुरगती एक साल से लहीं कई साल से जारी है मेरिकल भैकमे में सुधार करने के लिए सक्टी करते तो नाराज़ती होना सुभाविक है उनके बन में ये पीड़ा है कि मैंने जबाजमें में सुधार करने का प्रयास किया तो मेरे ही लोग मेरे खिलाफ ऐसी बाते कर रहे हैं उनका मन आखरोश में आ गया और वो ये बोल गया और हो सकता है कि उन्हें किसी में धंकी दी हूँ उनकी फिलस ना उनकी सरकार मारने की धंकी मामले में सीधे मुख्यमंत्री को गहना शाहिए साथ ही वाजेबली को देकर उन्होंने कहा सरकार पर जब ही संकत आया तो पुर्मी पर गुड लगाया गया च्रांसफर का जो कोटा लोट किया गया उसमें कुछ हुए कुछ नहीं हुए किसी ना किसी नीथे के तहट ही च्रांसफर होने चाहिए बिना किसी नीदी के चांस्पर नहीं होने चाहिए, नहीं तो प्रशास्निक सुधार नहीं होगा आगे उन्होंने कहा कि वाजिब अली ही नहीं कई लोगों ने सरकार को तिकाख़ रखा है उसमें से 70% लोग यही रोना रो रहे हैं चली जानते हैं राजकाश की बाते राज्यों की ब्योरोक्रेसी में अब एक नया सवार कौन बनेगा उपराश्पती का सचिव चुके अगले महा कारिकाल सभाले वाले हैं जल्ती धनकर्ड किसी सीनियर अफसर को बना जाएगा सचिव रिटार्ड या फिर वोरकिंग आईस को भी चार्ज मिल सकता है धनकर्ड का कारिक्ष्वित्र राजस्थान से भी बाहर है और हर्याना साथ ही दिल्ली में भी उनके अच्छी पकड़ है कहीं से भी तलाश सकते हैं अपने पसंद का सचिव यानिकि लाजस्थान में तो अच्छी पकड़ है लेकिन हर्याना और दिल्ली में भी उनकी काफी अच्छी पकड़ है अपने पसंद के सचिव को देखते हैं कहा से चुनते हैं जब धी पहन कर लेकिन राजस्थान की किसी अफसर को परात्मिकता मिल सकती है अपसर को दिल्ली के कामकाज का अनुभव होना जरूवी है। जब दी धनकटी वहां से चूज करते हैं और आटस्थान को ही एक बार फिर से ये मौका मिलेगा। अजमीर पुशकर बस सर्विस लिमिटेड, कोटा बस सर्विसीज लिमिटेड, जूटपूर बस सर्विस लिमिटेड, उदैपूर सिटी ट्रांसपोर्ट सर्विस लिमिटेड को दिया अदिश परिक्षार्थी के साथ आने वाने लोगों को देना होगा। यानिके जुन लोगों के पास में एट्विट कार्ड रहेगा जो खुद परिक्षा देने के लिए जा रहे हैं उन्हीं किराया नहीं देना होगा लेकिन परिक्षाठी के साथ में अगर उसके परिजन है या फिर उसके साथ में कोई साथ में उनके पहुंच रहा है तो उसे ही किराया देना होगा 21 से 26 जुलाई तक ये सुबधा जारी देगी अपना एड्मिट कार्ड लिखा कर यहां पर किराया देने से पर सकते हैं किराय उन्हें नहीं दीना होगा तो रीट के परिक्षा में परिक्षार्थियों के सुबधा के लिए रेलवे की भी कवायत साम्याई हैं हिसार खातिपुरा जैपुर परिक्षा स्पेशल ट्रेन चलेगी शूने च्रार साथ शूने आठ खातिपुरा जैपुर इसार परिक्ष्वा स्पेश्वल 23 और 23 जुलाई कुझे लेगी शौनिवार और अविवार को खातिपुरा से श्राम 7 बज़ी रवाना होगी। मादुपुर, रिंगस, गुविंदर, मलिकपुर, शौमू और सामूर, साथी धैर कबालाजी, जैपुर, गाधिनगर, जैपुर और गैटोर, जगतुरा में ये च्रेन रुखने वाली है। मंत्री भाया से लिला है। बीमसी चालू नहीं होने की डेरी मंत्री शिक्सकायत की मंत्री ने कहा जान स्रिपूर्ट के आधार पर कारवाही होगी। अहरत्पुर मामले पर कहा साधू संत जिन पहाडियों की बात करें हैं। उनके आसपास करीब 50 से 55 बीस पहले से दी हुई है। जिनकी बकाइदा इसी भी मौजूर है। और ऐसे वे वहाँ पर नियामनुसार खनन हो रहा है। लेकिन इसमें जो भी तरक संगत कारवाई होगी वो जरूर की जाएगी। लेकिन अगर वहाँ पर इस तरहा का अंधूलन दीते 551 मिन से जारी है और वो अब बढ़ता हुआ, तूल पकड़ता हुआ नसरा रहा है। आज वस्त भी हाला क्यों भी किया क्या है तो इसमें जितनी भी तरक संगत कारवाई होगी वो ज़रूर की। उड़ते हुए विमान का विंट शील्ड हुआ ग्रैक। देश में विमान अक्षेत्रों में लगा अतार बढ़ रहे तकनी की गड़बडियों के मामने गोफर्स की फ्लाइट नमबर G-H-151 का विंट शील्ड तूट कया। दिली से दोपहर 12.45 मिनट पर ये दवाना हुई थी लेकिन कुछी दिर के बाद में पाइलट को इस तकनी की खामे का पता लगा विंट शील्ड प्रैक होने के बाद में फ्लाइट को वापस दिल्ली के लिए ले चाए गया लेकिन दिल्ली में शुकी खरा मौसल चार उसके चलते वहाँ पर ग्रीन सिगनल नहीं मिना लैंडिंग के लिए दो बच कर 55 मिनट पर फ्लाइट को गुआती पहुचना था वैसे तो वहाँ पर उसे उतरना था लेकिन जैपूर एरपोज पर सुरक्षित तरीके से ये फ्लाइट उत्री यानि कि जैपूर एरपोज पर चलते के बाद में लगातार हुआ में ही उठता रहा है एक बार की के लिए असमंदर से लिकिने सवाल ही जो सरहा से लगातार कई तकनीकी खामिया रही है इक बात है कि क्या ठीक से मेंटेनिंस नहीं हो पा रहे है क्योंकि विमानम्च शेत्व में लगातार तकनीकी का विंड शील्ड तूड किया लेकिन वहाद के बाद ये कि विमान में सवार सभी आते सुरक्षत रहे और सुरक्षत जैपूर एरपोर्ट पर इस विमान की लांटिंग हो गए